Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan GK special test classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इसमें आपसे राजस्थान जीके के 100 Most Important Questions पूछे जाएंगे जो एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशंस के लिए अति संभावित है। इन क्वेश्चंस का पीडीएफ आप हमारी Website से डाउनलोड कर सकते हो। हमारी Website है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो शुरुआत करते हैं राजस्थान जीके के Most Important Questions के। पहला प्रश्न है, राजस्थान में सीमेंट ग्रेड के चूना पत्थर का सबसे अधिक उत्पादन किस जिले में होता है? सीमेंट ग्रेड के चूना पत्थर का सबसे अधिक उत्पादन होता है राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य सरकार ने नवीनतम मार्बल एवं ग्रेनाइट नीति कब घोषित की थी? राजस्थान राज्य सरकार ने नवीनतम मार्बल एवं ग्रेनाइट नीति जो घोषित की थी, इन्होंने ये नीति घोषित की थी 8 जनवरी 2002 में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में आधारभूत सुविधाओं के विकास की सर्वोच्च प्राथमिकता कब दी गई? सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी आधारभूत सुविधाओं के विकास को, वो दी गई थी प्रथम पंचवर्षीय योजना में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में औद्योगिक विकास दर सर्वाधिक व्यय किया गया। औद्योगिक विकास दर पर सर्वाधिक व्यय जब किया गया था वो व्यय किया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। प्रवासी राजस्थानियों को प्रदेश के विकास में भागीदारी बढ़ाने हेतु प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से स्थापित संस्थान कौन सा है? प्रवासी राजस्थानियों का भी इनमें भागीदारी बढ़ाने के लिए जो संस्थान स्टार्ट किया गया था वो संस्थान है पीडी कोर। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्थान स्थापित किया गया है। भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्थान राजस्थान में स्थापित किया गया है जयपुर जिले में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान का मैनचेस्टर एवं अभ्रक नगरी कहा जाता है। राजस्थान का मैनचेस्टर एवं अभ्रक नगरी कहा जाता है भीलवाड़ा को। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के उद्यमियों को विभिन्न उद्योगों के संबंध में जानकारी एवं आवश्यक प्रशिक्षण प्रदान करने हेतु सीडो द्वारा लघु उद्योग सेवा संस्थान की स्थापना की गई है। इनके द्वारा लघु उद्योग संस्थान की स्थापना की गई है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा 1958 में। अगला प्रश्न है, भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्थान की स्थापना की गई है। भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्थान की स्थापना की गई है जोधपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। कंटेनर फ्रेट स्टेशन कहाँ संचालित किए जा रहे हैं? कंटेनर फ्रेट स्टेशन जहां स्थापित किए जा रहे हैं वो है उदयपुर एवं कोटा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स स्थापित किया गया है। एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स स्थापित किया गया है सांगानेर जयपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में स्टोन पार्क स्थापित किए जाएंगे। स्टोन पार्क स्थापित किए जाएंगे मंडाना कोटा में, धौलपुर और सिकंदरा दौसा में, इन तीनों ही क्षेत्रों में स्थापित किए जाएंगे। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। केंद्र सरकार द्वारा हस्तशिल्प का सोर्सिंग हब विकसित किया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा हस्तशिल्प का सोर्सिंग हब विकसित किया जाएगा जोधपुर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, ऑटोमोबाइल पार्क स्थापित किया जा रहा है। ऑटोमोबाइल पार्क स्थापित किया जा रहा है राजस्थान राजस्थान में इंद्रप्रस्थ कोटा में। यह ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। गारमेंट्स जोन का विकास किया जा रहा है। गारमेंट्स जोन का विकास किया जा रहा है पथरेड़ी भिवाड़ी में। यह ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। पिछवाई पेंटिंग क्लस्टर तथा सिल्क एवं वुडन पेंटिंग क्लस्टर का क्रम का विकास क्रमशः किया जा रहा है। पिछवाई पेंटिंग क्लस्टर और सिल्क एवं वुडन पेंटिंग क्लस्टर, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इनका विकास किया जा रहा है ब्यावर और किशनगढ़ में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान का देश के निर्यातों में योगदान है 2.21%। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। निर्यातोन्मुखी इकाइयां स्थापित करने एवं निर्यातों को बढ़ावा देने हेतु राज्य की विशेष आर्थिक क्षेत्र नीति जारी कब की गई थी? ये विशेष आर्थिक क्षेत्र नीति जारी की गई थी 2003 में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य का पहला ऑटो कंपोनेंट सेक्टर स्थापित किया जाएगा। पहला ऑटो कंपोनेंट सेक्टर स्थापित किया जाएगा अलवर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, बायोटेक वैली स्थापित की जाएगी। बायोटेक वैली स्थापित की जाएगी जयपुर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में कृत्रिम रेशम उद्योग के प्रमुख केंद्र कहाँ पर हैं? प्रमुख रेशम उद्योग के जो प्रमुख केंद्र हैं वो है उदयपुर, कोटा और बांसवाड़ा में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। भरतपुर सवाई माधोपुर राज्य में लाख उद्योग केंद्र कहाँ पर है? भरतपुर सवाई माधोपुर जिलों में लाख उद्योग केंद्र है राज्य में, जयपुर और उदयपुर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में अभ्रक ईंटों का निर्माण कहाँ पर होता है? अभ्रक ईंटों का निर्माण होता है भीलवाड़ा में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य का कौन सा जिला खस एवं इत्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? वो जिला जो खस एवं इत्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है वो जिला है सवाई माधोपुर और भरतपुर। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सर्वाधिक प्रदूषण फैलाने वाले उद्योग किस श्रेणी में आते हैं? सर्वाधिक प्रदूषण फैलाने वाले उद्योग लाल श्रेणी में आते हैं। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। हाईटेक प्रिसीजन ग्लास फैक्ट्री जिसमें शराब की बोतलों का निर्माण किया जाता है स्थित है। हाईटेक प्रिसीजन ग्लास फैक्ट्री जिसमें शराब की बोतलों का निर्माण किया जाता है ये स्थित है धौलपुर में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य की पहली चीनी मिल कहाँ पर स्थापित की गई थी? तो ये पहली चीनी मिल है the sugar mills limited. A option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, लोगों में खादी के प्रति रुचि जागृत करने हेतु बापू कताई घर की स्थापना की गई थी।
खादी के प्रति रुचि जागृत करने हेतु बापू कताई घर की स्थापना जो की गई थी वो स्थापना की गई थी जयपुर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में पन्ने की अंतर्राष्ट्रीय मंडी कहाँ पर है? तो ये मंडी है जयपुर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। कौन सा युग्म असंगत है? युग्म असंगत बताना है और असंगत युग्म है यहाँ पर ग्राइंडिंग मशीन डूंगरपुर में नहीं बनती है, रेल के डिब्बे भरतपुर, बिजली मीटर जयपुर और टेलीफोन उपकरण भिवाड़ी, ये तीनों ही सही है। डी ऑप्शन इसमें असंगत है। अगला प्रश्न है, राज्य का पहला वर्ल्ड ट्रेड पार्क स्थापित किया जा रहा है। पहला वर्ल्ड ट्रेड पार्क स्थापित किया जा रहा है जयपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान राज्य केमिकल वर्क्स किस स्थान पर स्थित है? राजस्थान राज्य केमिकल वर्क्स स्थित है डिडवाना में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान का सबसे प्राचीन एवं संगठित उद्योग कौन सा है? सबसे प्राचीन एवं संगठित उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में ट्रेड फेयर कॉम्प्लेक्स स्थित है। ट्रेड फेयर कॉम्प्लेक्स स्थित है सीतापुरा में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान वित्त निगम का स्थापना वर्ष कौन सा है? राजस्थान वित्त निगम का स्थापना वर्ष है 1955। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य में चुकंदर से चीनी बनाने का संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? चुकंदर से चीनी बनाने का जो संयंत्र स्थापित किया गया है वो किया गया है श्रीगंगानगर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य में सर्वाधिक लघु औद्योगिक इकाइयां किन जिलों में हैं? सर्वाधिक लघु एवं औद्योगिक इकाइयां जिन जिलों में हैं वो जिले हैं जयपुर एवं अलवर। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में वनस्पति घी उद्योग का प्रथम कारखाना किस शहर में खोला गया था? वनस्पति घी का जो प्रथम कारखाना खोला गया था वो खोला गया था भीलवाड़ा में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में सर्वाधिक पंजीकृत फैक्ट्रियां किन जिलों में हैं? सर्वाधिक पंजीकृत फैक्ट्रियां, राज्य में सर्वाधिक पंजीकृत फैक्ट्रियां हैं जयपुर एवं जोधपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य के किस स्थान पर कोल्हापुर की जूम कंपनी द्वारा घरेलू कचरे से कोयला बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है अजमेर में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, रिको एवं सिडबी द्वारा संयुक्त रूप से राजस्थान का पहला वेंचर कैपिटल फूड फंड कब प्रारंभ किया? ये फंड स्टार्ट किया था इन्होंने 12 नवंबर 2002 में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। निम्न में से असंगत है, कताई मिल और उनकी स्थापना वर्ष दी गई है। राजस्थान सहकारी गुलाबपुरा भीलवाड़ा 1965, गंगा सहकारी कताई मिल लिमिटेड गंगापुरा 1984, श्री गंगानगर सहकारी कताई मिल लिमिटेड हनुमानगढ़ 1978 और स्पिन फेड 1993। इसमें जो युग्म असंगत है वो है बी ऑप्शन। बी ऑप्शन इसमें असंगत है। अगला प्रश्न है, बकरी के बालों से जटपट्टियों की बुनाई का मुख्य केंद्र कहाँ है? बकरी के बालों से जटपट्टियों की बुनाई की जाती है और इसका मुख्य केंद्र है जासोल बाड़मेर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
स्वर्णाभूषणों में कीमती पत्थर जड़ने की कला क्या कहलाती है एवं यह किस क्षेत्र में अधिक प्रचलित है? स्वर्णाभूषणों में कीमती पत्थर जड़ने की कला कहलाती है कुदन कार्य, और ये जिस क्षेत्र में अधिक प्रचलित है वो क्षेत्र है जयपुर, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नि-, निजी क्षेत्र द्वारा संचालित शुष्क बंदरगाह राज्य में कहाँ एवं कब स्थापित किया गया? शुष्क बंदरगाह राज्य में जब स्थापित किया गया था और जिस स्थान पर स्थापित किया गया था वो स्थान है पालगांव, और स्थापित किया गया था दिसंबर 2001 में। ये जोधपुर में पड़ता है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, अगस्त 2002 धूसर क्रांति संबंधित है। धूसर क्रांति संबंधित है सीमेंट उत्पादन से। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य में किस स्थान पर ऊंट की खाल पर मुनवत्ती की कला को जीवित रखने हेतु प्रशिक्षण केंद्र का विकास किया गया है? प्रशिक्षण केंद्र का विकास किया गया है बीकानेर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। 25 करोड़ रुपए से अधिक के निवेश प्रस्तावों को स्वीकृति देने हेतु किस संस्थान का गठन किया गया है? वो संस्थान है आधारभूत ढांचा विकास एवं विनियोग प्रोत्साहन बोर्ड, इसकी स्थापना की गई है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य सरकार द्वारा जयपुर में सुनिश्चित प्रदर्शनी स्थल का निर्माण करने के लिए किए जाने के उद्देश्य से गठित संस्थान कौन सा है? तो इसमें गठित संस्थान है Rajasthan trade promotion organisation. B option इसमें करेक्ट होगा। साइबर पार्क विकसित किया जा रहा है राजस्थान में, साइबर पार्क विकसित किया जा रहा है जोधपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, इंफ्रास्ट्रक्चर पार्क स्थापित किया जाएगा। इंफ्रास्ट्रक्चर पार्क स्थापित किया जाएगा नीमराना में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य का प्रथम सेज स्थापित किया गया। राजस्थान का प्रथम सेज स्थापित किया गया था बोरानाड़ा जोधपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य का प्रथम सेज संबंधित है। राज्य का प्रथम सेज संबंधित है हस्तशिल्प एवं ग्वारगाम। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। लघु पन बिजली परियोजना के से राज्य को प्राप्त जल विद्युत कितनी है? लघु पन बिजली परियोजना से राज्य को जितनी जल विद्युत प्राप्त होती है वो है 23.85 मेगावाट। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है चंबल परियोजना। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। निम्न में से असंगत है परियोजना और कुल उत्पन्न जल विद्युत। माही बजाज 140 मेगावाट, राणा प्रताप सागर बांध 172 मेगावाट, गांधी सागर मेगा 115 मेगावाट, जवाहर सागर बांध 95 मेगावाट। अब इसमें से जो असंगत है वो है जवाहर सागर बांध 95 मेगावाट उससे प्राप्त नहीं होता है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सूरतगढ़ थर्मल पावर स्टेशन स्थापित किया जा रहा है। ये स्थापित किया जा रहा है ठुकराना गांव गंगानगर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
राज्य की निजी क्षेत्र की प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना मार्च 2001 में कहाँ स्थापित की गई थी? प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई थी बड़ा गांव जैसलमेर में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। पवन ऊर्जा के क्षेत्र में देश में राजस्थान का स्थान कौन सा है? पवन ऊर्जा के क्षेत्र में देश में राजस्थान का स्थान है फोर्थ प्लेस पर है राजस्थान। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत पर आधारित परियोजना स्थापित की गई। ये परियोजना स्थापित की गई है गंगानगर में, टोंक में, कोटा एवं जयपुर में। इन सभी क्षेत्रों में स्थापित की गई है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, विद्युत चोरी रोकने एवं विद्युत की खीजत को न्यूनतम करने हेतु प्रारंभ की गई योजना कौन सी है? तो वो योजना है दीनदयाल फीडर सुधार कार्यक्रम। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सीमा पार से हो रहे सांस्कृतिक अतिक्रमण का सफलतापूर्वक सामना करने के लिए एशिया का सबसे ऊंचा टीवी टावर कहाँ बनाया गया है? सबसे ऊंचा टीवी टावर बनाया गया है रामगढ़ जैसलमेर में। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य में 600 मेगावाट का पावर ग्रिड स्टेशन जेठाना में किसके सहयोग से स्थापित किया गया? जेठाना अजमेर में पड़ता है और ये स्थापित किया गया एडीबी के सहयोग से, एशियन डेवलपमेंट बैंक के सहयोग से किया गया। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान राज्य में किस स्रोत से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? राजस्थान में सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है ताप विद्युत। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। भादेसर बाड़मेर में स्थापित की जा रही ताप विद्युत परियोजना कौन सी है? भादेसर बाड़मेर में जो परियोजना स्थापित की जा रही है वो है लिग्नाइट कोयला आधारित परियोजना। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अंता गैस परियोजना को गैस आपूर्ति की जाती है, इसमें गैस आपूर्ति की जाती है एचबीयू पाइपलाइन द्वारा। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। कोटड़ा एवं गंगूवाल विद्युत गृह स्थापित किए गए हैं। कोटड़ा एवं गंगूवाल विद्युत गृह स्थापित किए गए हैं भाखड़ा नांगल परियोजना में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। देहर एवं पोंग विद्युत गृह स्थापित किए गए हैं। देहर एवं पोंग विद्युत गृह स्थापित किए गए हैं व्यास परियोजना में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान के निजी क्षेत्र में प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना किसके द्वारा स्थापित की गई थी? प्रथम पवन ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई थी मेसर्स कॉलोनी इंडस्ट्रीज इंदौर के द्वारा। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान का प्रथम सुपर ताप विद्युत गृह कौन सा है? प्रथम सुपर ताप विद्युत गृह है सूरतगढ़ ताप विद्युत गृह। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, परमाणु ऊर्जा विभाग की ग्रेस परियोजना के अंतर्गत दूरबीन की स्थापना कहाँ की गई? दूरबीन की स्थापना की गई है गुरुशिखर माउंट आबू में। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में हीलियम गैस आधारित विद्युत परियोजना स्थापित करने की योजना कौन सी है? तो ये योजना जो है यह है घोटारू जैसलमेर की योजना है। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में बड़ा गांव जैसलमेर स्थान क्यों प्रसिद्ध है? बड़ा गांव जैसलमेर स्थान प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ पर पवन ऊर्जा के लिए ये स्थान है, इसलिए ये बहुत ज्यादा फेमस है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। देवगढ़ में विद्युत परियोजना स्थापित है, वह कौन सी है? तो वह विद्युत परियोजना है पवन विद्युत परियोजना, ये देवगढ़ चित्तौड़गढ़ में स्थापित है। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। Rajasthan state power corporation limited कचरा, सरसों की भूसी एवं चावल की भूसी से प्राप्त होने वाली ऊर्जा कौन सी है? तो ये ऊर्जा है बायोमास।
ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य का प्रथम बायोमास आधारित सेवन मेगावाट का विद्युत संयंत्र कहाँ लगाया गया है? ये विद्युत संयंत्र लगाया गया है पदमपुरा श्री गंगानगर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान का दूसरा परमाणु बिजली घर जो 700 मेगावाट तक की बिजली देता है, किस नदी पर स्थापित किया जाना प्रस्तावित है? ये प्रस्तावित है और ये माही नदी पर स्थापित किया जाने वाला प्रस्तावित है। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। सिंध नेपता पर आधारित विद्युत गृह की स्थापना किस जिले से संबंधित है? ये जिला है धौलपुर, जिससे ये संबंधित है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। जलीपा राज्य में विद्युत उत्पादन क्षेत्र में निजी भागीदारी को प्रारंभ किया गया था। निजी भागीदारी को प्रारंभ किया गया था 1991 में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक संख्या वाला जिला कौन सा है? ये जिला है अजमेर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में रेलमार्ग नहीं है? वो जिला जिसमें रेलमार्ग नहीं है वो है बांसवाड़ा एवं प्रतापगढ़। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। नाल हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? नाल हवाई अड्डे की अगर बात की जाए तो नाल हवाई अड्डा स्थित है बीकानेर में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान के किन जिलों से होकर राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरते हैं? वो जिले हैं हनुमानगढ़ एवं करौली, जहाँ से राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरते हैं। राज्य में सड़कों का घनत्व सर्वाधिक किस जिले में है? सर्वाधिक सड़कों का घनत्व है राजसमंद जिले में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य में सड़कों का न्यूनतम घनत्व किस जिले में है? सड़कों का न्यूनतम घनत्व है जैसलमेर जिले में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में सड़कों से जुड़े सर्वाधिक गांव किस जिले में है? सड़कों से जुड़े सर्वाधिक गांव है गंगानगर जिले में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सड़कों से जुड़े न्यूनतम गांव जिस जिले में है वो जिला है जैसलमेर। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में सबसे लंबा एवं सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? सबसे लंबा है एन एस फिफ्टीन और सबसे छोटा है N S three. B option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान के पर्सपेक्टिव से पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, राज्य में वर्तमान में रेलवे के कितने जोन एवं मंडल कार्यालय हैं? कितने जोन एवं मंडल कार्यालय? तो एक जोन है और पांच मंडल कार्यालय है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान की सभी रियासतों के रेल मार्गों को भारत सरकार ने अपने नियंत्रण में लेकर उनका पुनर्गठन किस वर्ष में किया? इनका पुनर्गठन किया था 1950 में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में देश के रेल मार्गों का कितना प्रतिशत हिस्सा है? तो इसमें है नाइन परसेंट हिस्सा है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, तेईस राजकीय मोटर ड्राइविंग प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा, तो ये खोला जाएगा जयपुर में। अगला प्रश्न है, नैरो गेज पर चलने वाली राजस्थान की एकमात्र रेलवे जिसका निर्माण धौलपुर रियासत ने करवाया था वो रेलवे है समृद्धपुरा धौलपुर बाड़ी ताजपुर। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 15 पर निम्नलिखित में से कौन सा नगर स्थित नहीं है? वो नगर स्थित नहीं है, वो नगर है बाड़मेर। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। कितने राष्ट्रीय राजमार्ग राज्य से होकर कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? तो राज्य से होकर गुजरते हैं कुल नौ राष्ट्रीय राजमार्ग।
डी सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य में सड़क का घनत्व कितना है? राज्य में सड़क का घनत्व है 52.85। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में मध्य प्रदेश को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग कौन से हैं? मध्य प्रदेश को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच ट्वेल्व और N H seventy six. C option इसमें करेक्ट होगा। राज्य के वे राष्ट्रीय राजमार्ग जो राज्य के सर्वाधिक जिलों से गुजरते हैं कौन से हैं? तो वो है N H eleven, N H fifteen और N H seventy six. A option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सा राजमार्ग सिर्फ अजमेर जिले में ही फैला हुआ है? वो राजमार्ग है N H seventy nine A. C option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य का सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग 15 है, इसकी कुल लंबाई कितनी है? इसकी टोटल लेंथ की अगर बात की जाए तो इसकी टोटल लेंथ है 874। तो दोस्तों ये थे राजस्थान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much, thanks for watching. हो गया हो और वह इंडिया का नागरिक होना चाहिए, ये तीनों ही गुण उसमें होने चाहिए। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष पद पर सर्वाधिक अवधि तक पदासीन रहने वाले व्यक्ति कौन से हैं? तो सर्वाधिक रहने वाले व्यक्ति है, उनका नाम है श्री रामनिवास मिर्धा। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे बारहवीं विधानसभा में किस विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती थी? तो ये प्रतिनिधित्व करती थी झालरा पाटन का। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। श्रीमती कमला राज्य की पहली महिला मंत्री थी, वे किसके मुख्यमंत्री काल में इस पद पर नियुक्त की गई थी? तो ये नियुक्त की गई थी श्री मोहनलाल सुखाड़िया के काल में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य के वे मुख्यमंत्री जिनका पद पर रहते हुए स्वर्गवास हो गया था उनका नाम है श्री बरकुल्ला खां, जिनका निधन मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए हो गया था। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। सबसे कम अवधि के लिए राज्य के मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? सबसे कम अवधि के लिए रहे हैं श्री हीरालाल देवपुरा। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य में जिला स्तर पर स्थापित उपभोक्ता संरक्षण संस्था कौन सी है? जिला स्तर पर स्थापित उपभोक्ता संरक्षण संस्था जो है वो है जिला उपभोक्ता मंच। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, प्रधान सचिव कौन होता है? प्रधान कौन होता है? तो ये प्रधान जो होता है वो होता है सचिव। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक तब तक कानून का रूप नहीं ले सकता जब तक कि उस पर राज्यपाल हस्ताक्षर ना कर दे। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। विधान परिषद के सदस्य के प्रत्याशी की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? इनकी एज मिनिमम होनी चाहिए थर्टी ईयर्स। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। विधान परिषद के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? विधान परिषद के सदस्य का कार्यकाल होता है सिक्स ईयर्स का। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
राज्य की विधायी शक्ति किसमें निहित है? राज्य की विधायी शक्ति निहित है राज्य विधानमंडल में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य के एकीकरण के तुरंत बाद राज्य सरकार का मुखिया कहलाता है। राज्य सरकार का मुखिया कहलाता है राजप्रमुख। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। निम्न में से कौन राजस्थान के राज्यपाल पद पर नहीं रहे हैं? जो राज्यपाल पद पर नहीं रहे हैं उनका नाम है सुरजीत सिंह बरनाला। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। ममता शर्मा को 30 जुलाई 2011 को राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। ममता शर्मा किस राज्य की पूर्व महिला कांग्रेस अध्यक्ष रह चुकी हैं? ये जिस राज्य की रही है उनका नाम वो राज्य है राजस्थान। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किया गया? जिस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किया गया वो योजना है द्वितीय पंचवर्षीय योजना। अगला प्रश्न है, राजस्थान में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों का चयन कहाँ होता है? इनका चयन होता है ग्राम सभा में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में जिला परिषद के आय का मुख्य स्रोत क्या है? जिला परिषद के आय का मुख्य स्रोत है पेयजल कर, मेलों हेतु लाइसेंस फीस, कृषि उपज के मार्केट फीस पर एक बटे दो प्रतिशत सरचार्ज। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित पुस्तक my picture of free India किसकी रचना है? ये रचना है महात्मा गांधी की। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य निर्वाचन आयोग जिस पर पंचायती राज संस्थाओं हेतु चुनाव का दायित्व होता है की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? इसकी नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जिला परिषद के मुख्य सदस्य कौन होते हैं? जिला परिषद के मुख्य सदस्य होते हैं जनता द्वारा निर्वाचित सदस्य, जिले की पंचायत समितियों के सदस्य, इसके साथ ही जिले के विधानसभा, लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्य, ये सभी इसके सदस्य होते हैं। राजस्थान में ग्राम पंचायत के उप सरपंच का निर्वाचन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? इसका निर्वाचन किया जाता है पंचों द्वारा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। निम्न में से किसका उत्तरदायित्व राज्य सरकार एवं पंचायती राज संस्थाओं के मध्य विभिन्न करों के बंटवारे हेतु सिद्धांत निर्धारण करना होता है? ये होता है राज्य वित्त आयोग का। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य के नए पंचायती राज अधिनियम के अनुसार राज्य में पंचायती राज संस्थाओं के निम्न पदों में से किस पद पर महिलाओं के 50% आरक्षण कर दिया है? तो वो पद है जिला प्रमुख, प्रधान और सरपंच, इन सभी पर आरक्षण कर दिया है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में स्थानीय प्रशासन हेतु छावनी मंडल स्थित है। स्थानीय प्रशासन हेतु छावनी मंडल स्थित है नसीराबाद अजमेर में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में पंचायती राज संस्थाओं के संबंध में कौन सा तथ्य असत्य है? इसमें जो तथ्य असत्य है वो तथ्य है पंचायती राज के तीनों स्तरों के सभी पदों पर अनुसूचित जाति, जनजाति एवं अन्य पिछड़े वर्गों का जनसंख्या का अनुपात में आरक्षण है, जबकि ऐसा आरक्षण नहीं है। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायत में सरकारी अधिकारी कौन होता है? ग्राम पंचायत में सरकारी अधिकारी होता है ग्राम सचिव, जिसे ग्राम सेवक कहा जाता है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। पंचायती राज के अध्यक्ष उपाध्यक्ष के पद से हटाया जा सकता है, तो ये हटाया जा सकता है निर्वाचित सदस्य द्वारा टू बाई थ्री बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव करके। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। विघटन की स्थिति में किस पंचायती राज संस्था का कार्यकाल होगा? तो इसका कार्यकाल होगा मूल संस्था की शेष अवधि के लिए। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? इनका कार्यकाल होता है पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य के प्रथम निर्वाचन आयुक्त कौन थे? राज्य के प्रथम निर्वाचन आयुक्त थे श्री अमर सिंह राठौड़। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचित जनप्रतिनिधियों, अधिकारियों एवं कर्मचारियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इनको प्रशिक्षण दिया जा रहा है ग्राम सेवक प्रशिक्षण केंद्र मंडोर जोधपुर में, पंचायती प्रशिक्षण केंद्र डूंगरपुर में और पंचायत प्रशिक्षण केंद्र अजमेर में। इन सभी में इनको प्रशिक्षण दिया जा रहा है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। आदर्श ग्राम पंचायत कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया गया? इसका शुभारंभ किया गया था सीकर में। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत गठित संस्थाएं कौन सी हैं? तो वह संस्था है ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। ये तीनों ही गठित की गई थी। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पंचायती राज संस्थाओं के आय के स्रोतों में कौन सा स्रोत नहीं है? आय के स्रोतों में जो स्रोत नहीं है वो है कृषि आय पर कर। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य में मध्य स्तर की पंचायत पंचायत समिति में नियुक्त सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? तो वो होता है खंड विकास अधिकारी। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में पंचायत समिति के सदस्य नहीं है, पंचायत समिति के सदस्य नहीं है जिला कलेक्टर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान पंचायत राज अधिनियम 1994 को अनुसार पंचायत समिति का गठन किया जाता है। पंचायत समिति का गठन किया जाता है प्रत्येक विकास खंड में एक का। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, एक शहरी स्थानीय स्वशासन निकायों में चुनाव लड़ने की न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो इसमें न्यूनतम एज होती है twenty one years. A option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बड़े शहरों में नगर विकास न्यास के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। बड़े शहरों में नगर विकास न्यास की नियुक्ति की जाती है राज्य सरकार द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। ग्राम पंचायत की उप सरपंच का निर्वाचन किया जाता है। ग्राम पंचायत के उप सरपंच का निर्वाचन किया जाता है ग्राम पंचायत के क्षेत्र की समस्त पंजीकृत मतदाताओं द्वारा, सरपंच द्वारा मनोनयन और बहुमत दल के पंचों के द्वारा अपने में से, इन सभी के द्वारा इनमें निर्वाचन किया जा सकता है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निर्वाचित सभी पंचों द्वारा अपने में से पंचायती राज व्यवस्था की सर्वोत्तम स्तर की संस्था जिला परिषद को अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। तो इसका चुनाव किया जाता है जिला परिषद के जनता से निर्वाचित निदेशकों द्वारा अपने में से। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। ग्राम सभा क्या होती है? ग्राम सभा होती है ग्राम पंचायत क्षेत्र में पंजीकृत समस्त मतदाताओं की सभा। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। ग्राम पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। ग्राम पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है ग्राम पंचायत क्षेत्र के पंजीकृत मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। शहरी निकाय यदि कोई घर पर आरोपित करना चाहे तो उसकी अनुमति लेनी होती है, अनुमति लेनी होती है राज्य सरकार से। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। पंचायती राज की पंचायत समिति में जो संख्या होती है वो कितनी होती है? तो वो होती है 22। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य में सबसे कम पंचायत समितियां किन जिलों में है? सबसे कम पंचायत समितियां हैं हनुमानगढ़ और जैसलमेर में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सा एक नगरपालिका अधिकारी नहीं होता है? वो होता है सफाई निरीक्षक, ये एक नगरपालिका अधिकारी नहीं होता है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। इंदिरा गांधी पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? यह संस्थान स्थित है कोटा में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पंचायती राज अधिनियम के अनुसार पंच, सरपंच एवं उप सरपंच अपना त्यागपत्र किसको सौंपते हैं? ये अपना त्यागपत्र सौंपते हैं उपखंड अधिकारी को। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में पंचायती राज का प्रवर्तन सर्वप्रथम हुआ, इसका प्रवर्तन सर्वप्रथम हुआ था नागौर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान में प्रथम नगर पालिका 1864 में कहाँ स्थापित हुई थी? ये स्थापित हुई थी माउंट आबू में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 के अंतर्गत राज्य में पंचायत राज संस्थाओं की व्यवस्था कौन सी है? तो ये व्यवस्था है त्रिस्तरीय। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान विधानसभा द्वारा राजस्थान पंचायत समिति तथा जिला परिषद विधेयक किस वर्ष पारित किया गया? ये विधेयक पारित किया गया था 1959 में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पंचायती राज कब प्रारंभ किया गया? राजस्थान में पंचायती राज प्रारंभ किया गया था 2 अक्टूबर 1959 को। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सर्वप्रथम राज्य में नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? सर्वप्रथम राज्य में नगर निगम की स्थापना की गई थी उदयपुर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 कितने पंच के होना चाहिए? तो कितने पंच के होने चाहिए? तो इसमें होने चाहिए 9। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था में जिला प्रमुख अपने कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व ही त्यागपत्र देना चाहे तो वह निम्न में से किसे अपना त्यागपत्र सौंपेगा? तो वह अपना त्यागपत्र सौंपेगा संभागीय आयुक्त को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान की पहली देसी रियासत जहां सर्वप्रथम ग्राम पंचायत अधिनियम पारित कर ग्राम पंचायत को वैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था, वो रियासत है बीकानेर, जिसके द्वारा सबसे पहले ही कार्य किया गया था। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किया गया उस समय राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन थे? तो राजस्थान के मुख्यमंत्री थे उस समय श्री मोहनलाल सुखाड़िया। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। किसी पंचायती राज संस्था का विघटन किए जाने की स्थिति में चुनाव कराए जाने आवश्यक है। चुनाव कराए जाने आवश्यक है विघटन से छह माह के भीतर। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान नगरपालिका अधिनियम लागू हुआ था। यह अधिनियम लागू हुआ था 1951 में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। नगर परिषद नगर पालिका में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए 13। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, भारत का वह दूसरा प्रदेश जिसमें जनसहभागिता से विकेंद्रित जिला आयोजना की प्रक्रिया को अपनाया गया है, तो वह अपनाया गया है राजस्थान में।
और ये ऐसा करने वाला राजस्थान भारत का दूसरा स्टेट है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से असत्य कथन कौन सा है? असत्य कथन को अपने को छांटना है और इसमें असत्य कथन है और वो कथन है राजस्थान में केवल चित्तौड़गढ़ में छावनी मंडल स्थापित है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य निर्वाचन आयुक्त को समय से पूर्व उसके पद से हटाया जा सकता है। उसके पद से हटाया जा सकता है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की विहित प्रक्रिया द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। प्रत्येक ग्राम पंचायत में ग्राम सेवक एवं सचिव नियुक्त करने की सिफारिश किस समिति ने की थी? इसकी सिफारिश की थी गिरधारी लाल व्यास समिति ने। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य में पंचायत समिति का प्रधान अपना त्यागपत्र किसे देता है? ये अपना त्यागपत्र देता है जिला प्रमुख को। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। पंचायत समिति को अपनी बैठक कितने समय में बुलानी आवश्यक है? इनको अपनी बैठक बुलानी आवश्यक है प्रत्येक माह में एक बार। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान के लिए 2 अक्टूबर 1959 एक महत्वपूर्ण तिथि है। इसका रीजन क्या है, क्यों है ये तिथि महत्वपूर्ण? तो इसका प्रमुख कारण है नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था को विधिवत प्रारंभ किया गया था इस दिन, इसीलिए ये महत्वपूर्ण है। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। देश में सूचना का अधिकार प्राप्त करने हेतु जन आंदोलन की शुरुआत रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता श्रीमती अरुणा राय द्वारा अजमेर में किस तिथि को की थी? तो इन्होंने की थी 6 अप्रैल 1995 में। सी ऑप्शन, बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के मुख्य चुनाव आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्त अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? ये अपना त्यागपत्र देते हैं राज्यपाल को। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्तों को कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व पद से हटाया जा सकता है। तो इन्हें पद से हटाया जा सकता है राज्यपाल द्वारा साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश पर। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान में राज्य सूचना आयोग का गठन किस तिथि को किया गया? राज्य सूचना आयोग का गठन किया गया था 13 अप्रैल 2006 को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सूचना प्राप्ति हेतु पृष्ठ निर्धारित फीस कितनी है? तो पृष्ठ निर्धारित फीस है 2। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत अंतिम अपील कहाँ की जा सकती है? इसके अंतर्गत अंतिम अपील की जा सकती है राज्य सूचना आयोग में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? इसकी नियुक्ति करता है राज्यपाल। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, मुख्य सूचना आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है। मुख्य सूचना आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है राज्यपाल द्वारा उच्चतम न्यायालय के निर्देश पर। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। लोक सूचना अधिकारी के को सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन करने के कितने दिन में से वांछित सूचना उपलब्ध करानी होती है? तो ये उपलब्ध करानी होती है 30 दिन के अंतर्गत। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल स्थित है। मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल स्थित है जयपुर में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया था? तो नियुक्त किया गया था एम डी कुरानी को। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
राज्य में सूचना का अधिकार प्राप्त करने के लिए आंदोलन का प्रारंभ किस स्थान से हुआ था? ये आंदोलन प्रारंभ हुआ था चांदगेट ब्यावर से। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। देश में सूचना का अधिकार अधिनियम लागू करने वाला पहला राज्य राजस्थान है। राजस्थान में यह अधिनियम पहली बार कब लागू किया गया था? यह अधिनियम पहली बार लागू किया गया था राजस्थान में 2000 में। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत किसी कार्यकाल से वांछित सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत करना होता है? आवेदन जिसके समक्ष प्रस्तुत करना होता है वो होता है कार्यालय का लोक सूचना अधिकारी को ये प्रस्तुत करना होता है। अगला प्रश्न है, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत आवेदन के बाद निर्धारित अवधि में सूचना प्राप्त न होने या सूचना देने को कार्यवाही से असंतुष्ट होने पर ऐसे आदेश के विरुद्ध वरिष्ठ अधिकारी की अपील की जा सकती है। वरिष्ठ अधिकारी की अपील इसमें की जा सकती है आदेश की तिथि से 30 दिवस में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत प्रथम अपील के निर्णय के विरुद्ध राज्य सूचना आयोग में अपील की अवधि कितनी होती है? तो ये अवधि होती है अपील के निर्णय के आदेश की तिथि से 90 दिन की। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये थे राजस्थान जीके के 2400 से भी ज्यादा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन राजस्थान के सभी एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में जितने भी एग्जामिनेशंस हो जाए उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है और इन क्वेश्चंस का पीडीएफ आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। हमारी वेबसाइट है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर ये वीडियो, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much. Thanks for watching.